YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
यूपी कैबिनेट मंत्री Shrikant Sharma ने सपा बसपा गठबंधन पर निशाना साधते हुए कहा कि ये दो पार्टियों का गठबंधन है, देश और प्रदेश में BJP का गठबंधन जनता के साथ है।
विकास विरोधी सभी दल इस बात से इत्तेफाक रखते हैं कि नरेंद्र भाई मोदी जी का जमीन पर काम बोल रहा है और इसी कारण से जो लोग अलग अलग चुनाव लड़ते थे वह गठबंधन करने के लिए मजबूर हुए हैं। Uttar Pradesh के गांव का किसान का बहुत मजबूत गठजोड़ नरेंद्र भाई मोदी जी के साथ है, भारतीय जनता पार्टी के साथ है। 2014 में जो आशीर्वाद Uttar Pradesh की जनता ने नरेंद्र भाई मोदी जी को दिया था, देश की जनता ने नरेंद्र भाई मोदी जी को दिया था और उससे ज़्यादा बढ़ चढ़कर लोग इस जो चुनावी वैतरणी है, क्योंकि ये धर्म युद्ध है, लोग नरेंद्र भाई मोदी जी का समर्थन कर रहे हैं, उनको और अधिक मतों से जिताकर पुनः देश का प्रधानमंत्री बनाएंगे। आदरणीय मुलायम सिंह जी बहुत वरिष्ठ नेता हैं। पार्लियामेंट के अंदर भी उन्होंने भारतीय जनता पार्टी और देश के नेता नरेंद्र भाई मोदी जी को आशीर्वाद दिया था कि आप पुनः देश के प्रधानमंत्री बने। तो हमारे पास हमारे देश के सभी वरिष्ठ और हमारे सभी बड़े नेताओं का हमारे नेता नरेंद्र भाई मोदी जी को आशीर्वाद है। और वहीं समाजवादी पार्टी के जो अध्यक्ष हैं, उन्होंने हमेशा से अपनी मर्जी से ही ये फैसले लिए हैं और उनका ही फैसला था कि मुख्यमंत्री रहते हुए उन्होंने अपने पिताजी को अपदस्थ कर दिया था और जो समाजवादी पार्टी की जो दो पहिए थे गाड़ी के, आदरणीय मुलायम सिंह जी और शिवपाल यादव जी, आज दोनों ही कहीं ना कहीं हाशिए पर हैं और आज एक ऐसी मौका परस्त ताकतों से सपा ने और बसपा ने एक दूसरे के साथ गठजोड़ किया है। ये नेताओं का गठजोड़ है, Uttar Pradesh की जनता का इस गठजोड़ से कोई सरोकार नहीं है, क्योंकि Uttar Pradesh की जनता नरेंद्र भाई मोदी जी के साथ पहले ही गठजोड़ कर चुकी है। तो इस बात का एहसास नेताजी को है और वो इस बात को समझते हैं कि देश में इस बार फिर मोदी सरकार की ब्यार है, आंधी है, सुनामी है।